जैसे ही सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं, स्किन के लिए moisturiser, cold cream, body lotion तमाम चीज़ों का इस्तेमाल करने लग जाते हैं। बालों के लिए तो कुछ नहीं करते, फिर बोलेंगे हाँ ईचिंग हो रही है, हेयर फॉल बढ़ गया है, बालों में ग्रोथ नहीं हो रही है, बालों में बहुत ज़्यादा खुजली होने लगी है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आज जो रेमेडी आपके लिए हम शेयर करने वाले हैं विंटर सीजन में, बिल्कुल ना आपके बाल ऑयली होंगे, ना तो आपके बाल बिल्कुल चम्पी होंगे कि तेल से डूबे हुए होंगे। बहुत ही अच्छी आज टोनर के रूप में उसे आप इस्तेमाल करेंगे, बहुत ही अच्छा होगा ये और नेचुरल भी होगा, जिसे आप इजीली अपने घर में बना पाएंगे और इस्तेमाल कर पाएंगे, जिससे आपके बालों में बहुत ही अच्छी ग्रोथ होगी, साथ में आपके बालों में शाइन होगी, बहुत ही चमक होगी और बाल आपके हेल्दी भी होंगे, आपके बालों में या स्कैल्प में खुजली भी नहीं होगी, ईचिंग नहीं होगी। और कहते हैं आपकी डैंड्रफ बढ़ गए हैं सर्दियों में, आप केयर टाइम टू टाइम करते ही नहीं हैं तो कैसे नहीं होगा। Hi wonderful people, welcome back to Fatama G1 Official. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप ठीक होंगे, खुश होंगे, इंजॉय कर रहे होंगे, यानी कि हमारी यूट्यूब फैमिली खूब सारा पॉजिटिव होगी, अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रख रही होगी। आज आपके साथ जो हम रेमेडी शेयर करने वाले हैं बिल्कुल टोनर के रूप में होगी, आपके बालों को बहुत ही तेज़ी से प्रोवाइड करेगी ग्रोथ, आपके बाल सिल्की भी होंगे, शाइन भी होगी और तो और डैंड्रफ भी नहीं होंगे। आपके स्कैल्प को हाइड्रेट करने में ये बहुत ही हेल्पफुल होगी। आप सर्दियों में स्कैल्प को हाइड्रेट करना तो भूल ही जाते हैं, तो फिर क्यों नहीं होगी ईचिंग, क्यों नहीं बढ़ेगा हेयर फॉल, और तो और स्कैल्प ड्राई रहती है। आइए इसे प्रिपरेशन के लिए देख लेते हैं हम क्या लेते हैं। इसके प्रिपरेशन के लिए बहुत ज़्यादा झाम ताम नहीं करना है, हमें चलना है किचन में। हमें एक गहरे बर्तन में थोड़ा सा पानी लेना होगा। लगभग एक गिलास हमने पानी लिया है। पानी को गैस की फ्लेम को स्लो करके उस पर रख दीजिए। पानी अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं, आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं कितना आपको ज़रूरत है। उस पानी को जब देखें कि पानी खौलने लगा, हमारा पानी गर्म हो गया है, तो उसमें दूसरी चीज़ क्या लेना है आपको, वीडियो को आप फुल वॉच किया करें, कट कर भगा करना देखा करें। आप जानते हैं आजकल बहुत ही अच्छा अमरूद मार्केट में आ गया है, अमरूद का सीजन भी है। अब हम अमरूद लीफ यानी कि गुआवा लीफ की बात करते हैं। आप बोलेंगे हमारे पास पेड़ ही नहीं है। आप जब अमरूद मार्केट में लेने जाते हैं, जो भैया मार्केट में अमरूद की शॉप पर बैठे होते हैं, वहाँ पे आप देखते होंगे उनके अमरूद के साथ साथ लीफ भी देखने को मिलती हैं। आप बस तीन से चार लीफ ले आइए। कभी कभी अमरूद ले आते हैं तो साथ में लीफ भी आ जाती है, बस उन्हीं पत्तियों का यूज कर लीजिए, बहुत काम की चीज़ होगी। प्यारे प्यारे अमरूद आते हैं, उसे खाते हैं हम तो इंटरनल हमारी बॉडी स्ट्रांग होती है, लेकिन एक्सटर्नल तो होती ही नहीं, इसलिए टॉपिकल एप्लीकेशन करना भी बहुत ज़रूरी होता है। आप इस लीफ को ले आए, फिर क्या करना है, उस लीफ को उस पत्ती में धुल कर साफ़ करके आपको पकाना है। पत्ती को पहले डंठल से अलग कर लें। ग्रीन ग्रीन पत्तियां अगर ताज़ी फ्रेश आपको मिल जाती हैं तो बहुत अच्छी बात है। आपके पास पौधे हैं या आजू बाजू में कहीं देखने को आपको इसका पेड़ मिल जाए तो वहाँ से ले लेंगे तो और सी अच्छी बात होगी।
इनको लीफ को आप खा सकते हैं। कैसे खाएंगे? इसे आप धुल कर साफ़ करके इसको आप खा सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। अगर आप इस तरह नहीं खा सकते, आप जूस बनाकर इसका पीजिए, काला नमक डाल लीजिए, थोड़ा सा जीरा डाल लीजिए, बस पी जाइए। बहुत ही अच्छा काम करेगी आपकी बॉडी के लिए ये। इससे भी आपका हेयर फॉल रुकेगा, आपके बालों में भी ग्रोथ होगी। अगर इस तरह आप नहीं कर सकते हैं तो आप पानी में क्या डालेंगे, गुआवा लीफ डाल दिया। दूसरी चीज़ हमने लिया है करी पत्ता। करी पत्ता भी ईज़िली सबके घरों में मिल जाता है, कहीं कहीं नहीं होता तो लोग इसे मार्केट से भी ले लेते हैं। इन दोनों को आप आसानी से रख दीजिए किचन में, गैस के ऊपर, गैस की फ्लेम को स्लो करके धीरे धीरे ये पकता हुआ अपना कलर उसमें छोड़ देगा, अपना सारा इफ़ेक्ट उस पानी में छोड़ देगा। सारा इफ़ेक्ट जब पानी में आ जाएगा तो पानी का कलर आपको बदला हुआ नज़र आएगा। आप सुबह सुबह अगर करी लीफ को खाते हैं, इसकी पत्तियों को खाते हैं तो बहुत ही अच्छा असर करेगा आपकी बॉडी में। बहुत सारे मिनरल से भरपूर होते हैं, बहुत सारी विटामिन भी होती है, जिससे हमारे बा अगर आपके हेयर फॉल हो रहा है, इसको रोज़ डेली आप सेवन करते हैं तो आपका हेयर फॉल तो ज़रूर रुक जाता है। इसके खाने मात्र से करी लीफ इतनी फ़ायदेमंद होती है। इन सबको पकाते हुए आप देखेंगे तो लीफ का कलर इस तरह चेंज होता नज़र आएगा और इसके पानी का कलर भी चेंज हो जाएगा। जब पक जाए तो इसे क्या करेंगे, छान लेंगे। छानने के बाद इस तरह दूसरे बॉटल में आप स्टोर कर लें। का इस तरह का बॉटल होना चाहिए आपके पास, रोज़ वाटर की बॉटल खाली हो जिसमें स्प्रे करते हैं, या कोई भी बॉटल हो जो स्प्रे के तरह हो तो उसे आप स्प्रे कर सकते हैं। इस तरह आप भर के रख लीजिए। आजकल रखना कहाँ है, सर्दियों का सीज़न है, ऑलरेडी आप इसे बाहर रख सकते हैं, हमने तो बाहर ही रखा है। अगर गर्मी होती तो आप इसे फ्रिज में रख देते। इसे आपको यूज कब करना है इसे भी आपको आना चाहिए। देखिए, किसी भी चीज़ का सही तरीका आपको आना चाहिए, कैसे उसे यूज करना है। इसलिए आप पहले वीडियो को देखा करें, समझा करें, फिर उसका इस्तेमाल किया करें। जब ये टोनर के रूप में आपके पास होगा तो इसे कैसे इस्तेमाल करेंगे, इस्तेमाल करने का तरीका आप देख रहे हैं। इस तरह बाल को आप सुलझा लीजिए, आपकी मर्जी हो तो धुलने से पहले इस तरह स्प्रे कर लीजिए अपने पूरे बाल पर। स्प्रे करके एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए, फिर अपने बालों को धुल लीजिए। अगर आप चाहते हैं धुलने के बाद लगाना तो बाल धुलने के बाद जब सूख जाए, सुखाने के बाद इस तरह आप स्प्रे कर लीजिए। ये आपके बालों में बिल्कुल ऑयल भी नहीं होगा, आपके बाल रूखे सूखे एकदम अच्छे से नज़र आएंगे, सिल्की भी होंगे, बिल्कुल हाइड्रेट रहेंगे आपके बाल। स्कैल्प में हाइड्रेटेड रहेगा आपका स्कैल्प तो बाल भी नहीं टूटेंगे, डैंड्रफ भी नहीं होंगे, बाल सिल्की होंगे, बाल में शाइन होगी, ग्रोथ तो मस्ट है। इनके यूज से इतना इतना यूजफुल है ये हमारे बालों के लिए दोनों चीज़ें ना, कि इसके यूज से आपके बालों में ग्रोथ होती है, बाल के डैंड्रफ जितने होते हैं वो भी ख़त्म होने लगते हैं अगर आप उससे रेगुलर हो जाएंगे तो। आप करी लीफ को आसानी से खा सकते हैं और गुआवा के जूस को या करी लीफ दोनों के जूस को बना लीजिए। और बनाने के बाद आप गुनगुना पी सकते हैं। पीते समय इसमें आप हनी का।